हेलो फ्रेंट्स इसे जानते हो बड़ा ही डरावना गेम है कितना भी खेड़ लो तराता ही रहता है तो आज का जो गेम है वो है ड्रेड आउट जैसा कि मैंने प्रेविएस वीडियो में बताया है कि जो भूतनी थी उसे मैंने बहुत कुशिश किया मारने का लेकिन वो नहीं मर पाई फिर मैंने एंड में बुला कि मैं तब इस वीडियो अप्लोड करूँगा तब जब मैं उस भूतनी को फिनिश कर दूगा मार डालूगा लेकिन फिर मैंने सुचा कि जिस रास्ते से मैं उस बूतनी के पास गया अगर मैं उस रास्ते से ना जाकर अगर दूसरी रास्ते से जाता हूं तो तो क्या होता है तो उसी का जो मेरे दिमाग में जो सवाल चल रहा है उसी के ल अब आज भी यह लो इस जगह भी रेड रेड आ रहा है यानि कि भूतनी इधर भी हो सकती है जल्दी उठ तेरा फोन के दर गया इसका फोन बड़ा ही बेश्ण टाइप का है कहीं भी गर जाता है अब उसे डूनने के लिए हमें जाना पड़ेगा अब भूत नहीं मेरा पिछा थोड़ने निये बाले ही तो हम भाग जाएंगे यहां से यह यह तो है है यह अब अब है कि अरे भाई फोन के दर त्रह अब है जाए है इस बार मां पढ़ेगा मुझे बैक होते होते है जाए है जाने नहीं देगी जाने नहीं देंगे तुझे जाने तुझे देंगे नहीं ये बुतनी यही कहना चाहती है और मैं कहना चाहता हूँ जीने नहीं देंगे तुझे जीने तुझे देंगे नहीं तो आजा ले पंगा मैं इतना आगे आने के बाद जाओ ये भुतनी लग रहा है कि मरने वाली है बड़ ये मुझे भागने नहीं देनी यहां से अगर मैं भाग जाओ तो कुछ फरक पड़ता है यहां से कि इतनी दूर से तो अटेक करने से रही तो मैं सोच रहा हूं कि ऐसे ही बैक होते होते किदर गई किदर गई बुतनी बेबी बुतनी शो यूर मूव बेबी बुतनी ओहो यह तो कहीं से भी निकल के आ जाती है वाँ बड़ी सूपर नेक्चल प्रावर है तेरे पास थोड़ी से मुझे दे दे पर इस तरी कैसे नहीं जिस तरी कैसे तू देना चाहिए मुझे दूसरे तरी कैस चाहिए जैसे सूपरमैन को नहीं सूपरमैन तो एलियन था जैसे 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 मैं क्या बताऊं हाँ जैसे फ्राइंक जट को मिलती है उस तरी के से मुझे चाहिए बस जो तेरा तरी का है न वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया तेरे मुपे आ तू वो भी बड़ा वाला मोटा सा एक वार में तेरे इस चंगों से बचने के बाद चल चल पीछे जा चल तेरा रास्ता जहां है उद्धरी चल देख ज़्यादा डराने के चल लाने के जरुवत है नहीं तुझे ठीक है तू सोच रहे है तेरे चल लाने से डराने से मैं डरने जाऊंगा तो ये तेरी सोच बिल्कु सही है पर मैं जितना फटो देखता हो तू नहीं किदर से आ रहा था मैं अब भाई जहां से भी आए हो एक बार मत आयो बस इस बार मत आयो बस अब मैं निकलने वाला हूं यहां से जो मैंने पहले बोला था वो मैं अपने सब्द बाबस लेता हूं नौट शो मी और मूव बेबी भूतनी अब तो तो मेरा पीछनी आएगी ना चलो दोस्तों इस भूतनी से अमारा पीछा चूटा तो पता नहीं मैं किदर आ चुका हूं मुझे ऐसा लगता है वो पीगी टाइप इधर नहीं आ जाए बस अरे ऐसा लग रहा है यह पिगी टाइप ही नहीं पिगी टाइप बाली जगे नहीं है यह दूसरी जगह है इसमें कुछ है यहां कुछ है भाई कुछ है तो नहीं है तो सई चलो देखते देखते इसको भी देख लेते हैं यह क्या है यह क्या है ग्रेंड एसेंबली ओई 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 यह क्या करके गया भाई फाइल में कुछ हाया है गोश्ट्रोपीडिया इस टाइप का जो भूत होता है यह है इस यूरूप या से वो रोब क्या है इस यूरूपा इन्फोर्मेशन है अब समय में आया मुझे एक चीज समझ में नहीं आई जो यह है इन्वेंटरी में जो है इसका क्या काम है इसको मैं एक्यूब भी नहीं कर सकता पता नहीं स्टोरी टर्म्स इस्टोरी आइटम है यह इस्टोरी आइटम के बाद चलो अब शुरूं को चेक करते हैं इस जगा पर भी कोई ना कोई है या कोई बहुत ज़रूरी चीज है यह क्या है अगर कैमरे में तो यह तो वह फोटो है जो मैंने अभी बुद्नी से बचते हुए क्लिक किये पटे से पहले वाले फोटो किदर गए इसको मैं गैलरी सेव कर लेता हूं एंड इसको भी कर लेता हूं पता चलेता है कि हमें कैसे कैसे बुद्ने को मुझे थे इसका मुझे पता नहीं चला यह क्या चीज है वाई ये कोई spell तो नहीं हो सकता है कोई spell हो तो ये inventory से जाकर ये ये कुछ काम की नहीं है तो होड़ चुक है 918 बीच का video skip कर दिया मैंने तो अब मुझे जो रास्ता मिला है वो है ये अब इसमें बहुत ज़्यादा होड़ साउंड आ रहा है जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा डरा रहा है अब वो ऐसा क्यों कर रहा है वो भी मुझे नहीं पता ओ यू फाउंड रिंग वोट आई डू फॉर इस इस अब्जेक्ट इस फ्लोइंग वेद मिस्टिकल एनरजी मतलब क्या यार इन चीजों को मैक क्यूप कैसे करूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा सेम दोनों पे एक की लाइन लिखी हुई है बस कैसे लें से या नहीं आ रहा कुछ भी समझ में कुछ भी समझ नहीं आता है एए ड़ाने कर नको सो दोस्तो इसी वीडियो को यहीं रोकते हैं देखते हैं कि आगे क्या होता है कैसा गुछ देखने को मिलता है और बहुत जादा साउंड इफेक्ट जो आ रहा है इसका मतलब यह है कि जो आयरा स्टार्टिंग में जो भूत नहीं बनी थी गायब हो गई थी वो आस पास ही है तब इतना सहरण साउंड यह दे रही है और बार बार कुछ बोल रही है इस धरावनी अवाज को अपने दिल में दबा कर यहीं रोकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आप लाइक करते हो तो थोड़ा मोटिवेशन आता है अंदर से कि हाँ और वीडियो डालें इसी वज़े से एक लाइ अगर आपको सबसे पहले सबसे पहले मिलें तो कमेंट में लिखना फर्स्ट ब्यूर एंड फर्स्ट कमेंटर सो थैंक्स वर वाचिंग